नमस्कार, मैं पूजा, आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ और इस वक्त मैं मौजूद हूँ जहांगीरपुरी एरिया और यहाँ पर जहाँ पर मैं मौजूद हूँ, जहाँ खड़ी हुई हूँ, वो कुशल सिनेमा चौक है और यहीं से जो है जुलूस की कवायद भी छिड़ी थी और यहीं से दंगे जो है भड़के थे और यहीं से बुलडोज़र की शुरुआत भी की गई थी। आप सामने देख सकते हैं तस्वीरें, सामने जो है पूरी पुलिस टुकड़ी और यहाँ कमांडोज भी जो है बुलाए गए हैं। यहाँ पर लगातार वो लोग खड़े हुए हैं और हम कोशिश कर रहे थे कि पीड़ित लोगों से भी बात करते जाएं, मगर उनसे बात नहीं करने दी जा रही है क्योंकि यहाँ पर माहौल को शांत भी किया जा रहा है कि दोबारा से माहौल बिगड़ ना जाए, इसीलिए यहाँ पर पूरी पुलिस टुकड़ी मौजूद है। और यहाँ पर जो बुलडोज़र चले थे वो क्षतिग्रस्त कर दिए गए हैं, जिनकी दुकानें और मकानें थी, सबसे ज़्यादा यहाँ कबाड़ी लोगों की दुकानें थी, लगातार उन्हीं पर जो है बुलडोज़र चलाया गया था। सामने आप देख सकते हैं किस तरीके की तोड़फोड़ की गई है, ये सामने देख लीजिए, ऊपर से लेके जो नीचे तक। जब ये स्टे ऑर्डर जो है सुप्रीम कोर्ट से नहीं आया था, उससे पहले ये जो है तोड़फोड़ कर दी गई थी या बुलडोज़र जो है चल चुका था उनकी दुकानों पर। और ये जो यहाँ पर जो अभी तक मैंने दुकानें देखी हैं वो सारी जो है कबाड़ी लोगों की दुकानें हैं, जबकि बहुत पहले से यहाँ पर मौजूद है, चल रही थी। लगातार लोगों से जो मैंने बात की वो बता रहे हैं कि हमारी बहुत पुरानी दुकानें हैं, पहले क्यों नहीं इस तरीके के बुलडोज़र चलाए गए या इसके इस तरीके के क्यों नहीं जो है बुलडोज़र चलाकर तोड़ा गया। अवैध निर्माण बताया जा रहा है और लगातार अवैध निर्माण बताकर ही बुलडोज़र चलाया गया, मगर सत्ता में बैठी जो सरकार है वो ये सब देख रही है। और उधर से सुप्रीम कोर्ट भी जो चुप थी उसने आज अपनी चुप्पी तोड़ी और स्टे ऑर्डर लगा दिया गया है। लगातार यहाँ पर मैं आपको तस्वीरें दिखा रही हूँ कि किस तरीके से यहाँ सारे पुलिस वाले मौजूद हैं, बैरिकेड्स लगाए गए हैं। माहौल बहुत गर्म है, गर्मी का टाइम है, माहौल भी गर्म है और लगातार उस माहौल को शांत बनाने की कोशिश की जा रही है। पुलिस द्वारा ऐसा बताया जा रहा है कि माहौल खराब ना हो जाए, जबकि यहाँ पर हिंदू भी लोग रहते हैं, मुस्लिम भी रहते हैं। आधे आधे एरिया में जो है मुस्लिम है, आधे एरिया में हिंदू लोग हैं, जो शुरू से ही मिलकर रहते थे। मगर अब जो है नए भारत की तस्वीरें सामने आ रही हैं, नया भारत रचा जा रहा है। नए भारत की तस्वीरें ये कहती हैं कि अब हिंदू खतरे में है और इसी के चलते जो रामनवमी और जुलूस जो निकाले गए थे, रामनवमी का जुलूस निकाला गया था और हनुमान जयंती वाले दिन जुलूस निकाला गया था, वो इन इस मस्जिद सामने जो मस्जिद है उसके सामने से निकालते हुए रोक दिया गया था। उसी वक्त अजान का टाइम भी था और किस तरीके से बताया जा रहा है कि एक ही समुदाय को टारगेट करते हुए बोला जा रहा है कि उन्होंने पथराव किया और लगातार हिंदू जो संगठन के लोग थे वो भी ये कह रहे हैं कि आ, यहाँ पर हमारे ऊपर पथराव किया गया, हमारे जुलूस को ख़राब किया गया और हमारी शांति को भंग किया गया, हमारे शांति जुलूस जो निकल रहे थे उसको भंग किया गया। मगर सच्चाई क्या है आप लोग भी जानते हैं और मैं लगातार यहाँ पर आपको बताती रहूँगी, दिखाती रहूँगी कितनी तोड़फोड़ कर दी गई है। अधिकतर मैं आपको लगातार बोल रही हूँ, यहाँ पर कबाड़ी लोगों की ही दुकानें हैं, सामने आप देख सकते हैं, यहाँ पे वो लोग मौजूद भी नहीं हैं और इनको नोटिस भी नहीं दिया गया था। यहाँ तक जो है इनकी दुकानें और सीढ़ियाँ तक तोड़ दी गई हैं। सामने आप देख लीजिए कि किन लोगों की दुकानें थीं और कितनी पुरानी दुकानें थीं ये, जो अब इस पर इन्होंने तोड़ना चालू किया और अवैध निर्माण बताया गया। सवाल ये उठता है कि ये अवैध निर्माण इस वक्त ही क्यों बताया गया जब यहाँ दंगा भड़का? जब दंगा भड़का उसके बाद ही यहाँ पर बुलडोज़र चलाया गया। ऐसा क्यों किया गया? सरकार को सवाल देना होगा, क्योंकि सत्ता में बैठी सरकार इस तरीके से चुप नहीं बैठ सकती। उसको जवाब देना होगा कि <clears throat> ये अवैध निर्माण तो पहले से भी था, अगर पहले से था तो आप पहले से ये ऑर्डर लेकर आते। MCD वालों ने जो एक कवायद छेड़ी, बुलडोज़र चला दिए, ये पहले भी किया जा सकता था, इस अवैध निर्माण को पहले भी तोड़ा जा सकता था। मगर ऐसी स्थिति में जहां पर दंगा भड़क चुका है, क्षेत्र में इस तरीके की पूरी पुलिस टुकड़ी मौजूद है और अब जो है अवैध निर्माण पर बुलडोज़र चला दिया गया है, तो आप समझिए हमारा देश कहाँ जा रहा है। और हमारे देश की जो कवायद छेड़ी गई है, एक तरफा भारत, उस भारत को विश्व गुरु बनाने की कवायद लगी हुई है। लगातार हमारे देश को, हिंदू को खतरा है, एक एक ही समुदाय से, एक ही समुदाय से खतरा बताया जा रहा है। ऐसा पहले भी हुआ था, इससे पहले भी सरकारें आई थी, इससे पहले भी लोग जो है मिलजुल कर अपने धार्मिक जो उनके त्यौहार होते थे वो बनाते थे, मगर अब जो है धार्मिक त्यौहार बदल गए हैं, सबके अपने अपने त्यौहार हो गए हैं, मिलकर नहीं मनाए जाते हैं। और अब एक समुदाय को टारगेट करते हुए सारी कवायद छेड़ी गई है। इस देश में किस तरीके का राम राज्य लाया जा रहा है आप लोगों के सामने है। जब तक देखते रहिए JANHit AWAZ. नमस्कार।